Hello dear student, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे Rajasthan history and art culture जो MCQ Series है, जिसके अंदर राजस्थानी भाषा एवं साहित्य की प्रमुख कृतियाँ, क्षेत्रीय बोलियों से संबंधित हम जो MCQ Series है वो आपके लिए लेके आए थे। उसका जो पहला पार्ट है वो हमने डिस्कस किया था, ये सेकंड पार्ट है। इसके अंदर बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो राजस्थान के सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप अंत तक इन क्वेश्चनों को देखिए, जिससे राजस्थान के जो भी एग्जाम होंगे आगे उनमें आपके लिए हेल्पफुल होंगे और आपका एक भी क्वेश्चन है वो इस टॉपिक से नहीं छूटेगा। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है वात साहित्य से आशय है। तो वात साहित्य से क्या आशय है? ऑप्शन दिए गए हैं, कथा या कहानी से, काव्य रचना से, वंशावली वर्णन से या आत्मकथा से। तो वात साहित्य से क्या आशय है? इसका जो राइट आंसर है वो है कथा या कहानी से। वात है वो कथा या कहानी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा के विद्वान व राजस्थानी में रामायण की रचयिता हैं। तो जो राज, राजस्थानी भाषा है उसके विद्वान भी हैं और जिन्होंने रामायण की राजस्थानी के अंदर, राजस्थानी भाषा है उसके अंदर उसकी जो रचना है वो की है, तो उनका नाम क्या है? ऑप्शन है बादल डाडी, सीताराम लालस, मेघराज मुकुल या संत हनुमंत किंकर। तो राजस्थानी भाषा की विद्वान व राजस्थानी में रामायण के रचयिता हैं, इसका जो राइट आंसर है वो है संत हनुमंत किंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं शताब्दी के कुवलयमाला नामक ग्रंथ में भारत की अठारह देसी भाषाओं में मारवाड़ की भाषा का नाम है। ऑप्शन है मारवाड़ी, जोधपुरी, मरुवाणी या मरुभाषा। आठवीं शताब्दी के कुवलयमाला नामक ग्रंथ में भारत की अठारह देसी भाषाओं में मारवाड़ की भाषा का नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है मरुवानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोडवाड़ी क्या है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि जो गोडवाड़ी है वो क्या है। ऑप्शन है मारवाड़ी की उपबोली, मेवाड़ी की उपबोली, मारवाड़ का एक क्षेत्र, मेवाड़ का एक क्षेत्र। तो गोडवाड़ी क्या है? इसका जो राइट आंसर है वो है मारवाड़ी की उपबोली। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थानी बोलियों का सर्वप्रथम विवरणात्मक वर्गीकरण किसने किया? ऑप्शन है टेसीटोरी, जॉर्ज ग्रियर्सन, नरोत्तम स्वामी, मोतीलाल मेनारिया। राजस्थानी बोलियों का सर्वप्रथम विवरणात्मक वर्गीकरण किसने किया? इसका जो राइट आंसर है वो है जॉर्ज ग्रियर्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात है। तो राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात है वो कौन सी है? ऑप्शन है मुहनोत नैणसी ख्यात, बाकीदास री ख्यात, बीकानेर रा राठौड़ री ख्यात, मारवाड़ री ख्यात। राजस्थान की सबसे प्राचीन ख्यात कौन सी है? इसका जो राइट आंसर है वो है मुहनोत नैणसी री ख्यात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुमाण रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की? ऑप्शन है दलपत विजय, नलसिंह, गिरधर आसिया या सारंगधर। तो खुमाण रासो नामक ग्रंथ की रचना किसने की? इसका जो राइट आंसर है वो है दलपत विजय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजिया रा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता हैं। तो राजिया रा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ऑप्शन है कवि गिरधर, ईश्वरदास बारठ, कृपाराम खिड़िया, बीड़ू सूजा। राजिया रा सोरठा नामक ग्रंथ के रचयिता हैं कृपाराम खिड़िया। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवी बोली कहाँ बोली जाती है? ऑप्शन है झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़ या उपयुक्त सभी। तो मालवी बोली कहाँ बोली जाती है? इसका जो राइट आंसर है वो है उपयुक्त सभी, यानी झालावाड़, कोटा, प्रतापगढ़, इन सभी जगह मालवी बोली है वो बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वज्रसेन सूरी डिंगल शैली की कौन सी शैली से संबंधित है? ऑप्शन है जैन शैली से, चारण शैली से, लौकिक शैली से या संत शैली से। तो वज्रसेन सूरी डिंगल शैली की कौन सी शैली से संबंधित है? राइट आंसर है जैन शैली से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर रस प्रधान डिंगल शैली का दूसरा नाम है। ऑप्शन है जैन शैली, चारण शैली, लौकिक शैली या संत शैली। तो वीर रस प्रधान डिंगल शैली का दूसरा नाम है, इसका जो राइट आंसर है वो है चारण शैली। Next question, sir George Abraham Grierson ने linguistic survey of India Rajasthani भाषा की कितनी बोलियां वर्णित की हैं? ऑप्शन है तीन, चार, पाँच या छः। तो सर जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने linguistic survey of India Rajasthan भाषा की कितनी बोलियां वर्णित की हैं? तो राइट आंसर है पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर नरोत्तम लाल स्वामी ने राजस्थानी भाषा को कितने वर्गों में बांटा है? ऑप्शन है सात, छः, पाँच या चार। तो डॉक्टर नरोत्तम लाल स्वामी ने राजस्थानी भाषा को कितने वर्गों में बांटा है? राइट आंसर है चार। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थे हमारे आज की मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Thank you.